अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज की वीडियो में मैं आपको cleret gel के बारे में बताऊंगी, इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, बेनिफिट्स के बारे में और इसके प्राइस के बारे में हम बात करेंगे। इसके क्या पॉसिबल साइड इफेक्ट हो सकते हैं, प्रिकॉशंस क्या क्या हैं और इस्तेमाल का सही तरीका क्या है, प्राइस के बारे में आपको बताऊंगी। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक हमारे से रिक्वेस्ट करती हूँ आप लोगों से कि अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि मेरी तरफ से कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आप तक थ्रू नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आते हैं जल्दी से अपनी वीडियो की तरफ। cleret gel आमतौर पर acne को ट्रीट करने के लिए और pimples को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। ये एक medicated क्रीम है। इसके अलावा अगर acne की वजह से, pimples की वजह से अगर आपकी स्किन के ऊपर scars पड़ गए हैं तो उसके लिए भी ये बहुत ज़बरदस्त क्रीम है। आपके सामने मैं पैकिंग रख रही हूँ, ये आपको ट्यूब फॉर्म में मिलेगी। 20 ग्राम की पैकिंग में आप लोग इसको परचेज़ कर सकते हैं। किसी भी अच्छे मेडिकल स्टोर से आप इसको बाय कर सकते हैं। मैन्युफैक्चर की अगर बात की जाए तो टेबलेट्स फार्मा वाले इसको मैन्युफैक्चर करते हैं। तो ये हो गई इसकी पैकिंग की बात। अब आते हैं थोड़ा इसकी इंग्रेडिएंट्स की तरफ, यानी कि इसमें ऐसे कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपकी acne के ऊपर और acne scars के ऊपर वर्क करेंगे। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट्स आपको बता दी जाऊँ कि इसमें जो है वो है क्लिंडामाइसिन फास्फेट, यानी कि क्लिंडामाइसिन इसमें पाया जाता है। क्लिंडामाइसिन एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज रखता है, जर्म्स की परवरिश को रोकता है, जिसकी वजह से आपकी स्किन से जो जर्म्स वगैरह होते हैं वो कंट्रोल हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी acne कम होना स्टार्ट हो जाती है। Acne की मेन वजह जर्म्स होते हैं जो आपकी स्किन में पेनिट्रेट हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी acne अग्रेसिव हो जाती है। लेकिन क्लिंडामाइसिन आपकी जो जर्म्स के ऊपर एक्ट करता है। सेकंड जो इंग्रेडिएंट्स में है ट्रेटिनोइन पाया जाता है। ट्रेटिनोइन जैसे कि आप लोग सब जानते हैं और मैं अक्सर वीडियोस में आप लोगों को बता चुकी हूँ कि विटामिन A की किस्म होती है, बहुत ही ज़बरदस्त स्किन के लिए होता है और आमतौर पर ट्रेटिनोइन रिंकल्स को कंट्रोल करने के लिए यूज़ किया जाता है। बहुत सी क्रीम्स में ये आप लोग देखेंगे इंग्रेडिएंट्स पाया जाता है। इसके अलावा ये acne को कंट्रोल करने के लिए यूज़ किया जाता है। ट्रेटिनोइन बहुत ही ज़बरदस्त एजेंट होता है, लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं। इसके अलावा ट्रेटिनोइन आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। अब आते हैं इस क्रीम के प्राइस की तरफ। प्राइस की अगर बात की जाए तो 20 ग्राम की पैकिंग में आपको ये 200 की अवेलेबल होगी। प्राइस वेरी कर सकते हैं time to time and place to place. अब आते हैं कि आप लोगों ने इसको किस तरह से अप्लाई करना है। तो आपने दिन में दो दफ़ा इसको अप्लाई करना है। अपने नीट एंड क्लीन स्किन के ऊपर सिर्फ आपने अफेक्टेड एरिया पर डॉट डॉट्स की शक्ल में इस्तेमाल करना है, जैसे कि आप लोगों को मैं बता रही हूँ। बेस्ट रिजल्ट के लिए दिन में दो दफ़ा इस्तेमाल करें, लेकिन मेरा ये कहना है कि स्टार्टिंग में आप उसको सिर्फ एक ही दफ़ा इस्तेमाल करें। साइड इफेक्ट की या प्रिकॉशंस की अगर बात की जाए तो इस क्रीम के साइड इफेक्ट ये हैं कि आपकी स्किन ड्राई हो सकती है, उसके अलावा फ्लैकी हो सकती है।
यह सिर्फ ट्रेटिनोइन की वजह से ही होता है, लेकिन इसके साथ आपने मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल ज़रूर रखना है। इसके अलावा आपकी स्किन रेड हो सकती है, तो इसके लिए बेस्ट ये है कि अपने सन ब्लॉक का इस्तेमाल जारी रखें। इस जेल के साथ सन ब्लॉक का इस्तेमाल बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि स्किन काफ़ी सेंसिटिव हो जाती है। इसके अलावा बाज़ लोगों में ये देखा गया है कि cleret gel के इस्तेमाल से जो acne है एग्रेसिव हो जाती है, तो ये एक नॉर्मल सी बात है। आप इस ट्रीटमेंट को जारी रखें, इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आपके जो दाने हैं ख़त्म हो जाएंगे। तो ये थे इसके पॉसिबल साइड इफेक्ट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप पहले से ही जेल इस्तेमाल कर चुके हैं तो अपना एक्सपीरियंस कमेंट्स बॉक्स में शेयर कर सकते हैं ताकि बाकी लोगों को भी इससे फ़ायदा पहुंचे। तो नेक्स्ट तक वीडियो के लिए हाफिज़, अपनी दुआ में याद रखिएगा। सिर्फ नज़र, कीप वाचिंग वीडियोस।